राजस्थान इन्वेस्ट की धरा है, निवेश राजस्थान में भी आ रहा है और सबसे अहम बात है कि राजस्थान उन मारवाड़ियों के लिए भी फेमस है जो देश दुनिया में इन्वेस्ट करते हैं। तमाम देश राजस्थान के निवेशकों की ओर आकर्षित हो रहे हैं, इनमें एक लिथुआनिया भी है। आज उद्योग विभाग में बेहद अहम बैठक हुई है और ये तमाम जो चेहरे आप देख रहे हैं ये वही किरदार हैं जो राजस्थान की उद्यमिता को आगे बढ़ाने में अहम योगदान दे रहे हैं, साथ ही डिफरेंट सेक्टर्स में अपनी भूमिका निभा रहे हैं। लिथुआनिया और राजस्थान के इंडस्ट्री विभाग को कनेक्ट करने का काम अमितदीप कपूर ने किया है, हमारे साथ हैं, इनसे जानते हैं। इंडस्ट्री के लिहाज से बेहद अहम है कि कनेक्ट होना, ये कनेक्शन मजबूत रहे, निवेश मिले और सीधे तौर पर ना केवल इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो, एम्प्लॉयमेंट के लिहाज से देखें या आपसी सद्भाव के लिहाज से, संस्कृतियों के मिलन के लिहाज से भी इम्पोर्टेंट थिंग्स है। इसके पीछे का मकसद क्या है और उस मकसद पे उद्योग विभाग कितना खरा उतर रहा है?
देखिए, सबसे पहले तो नमस्कार सबको। आ, मेरा नाम अमितदीप कपूर है और मेरा मेन काम जो है वो ट्रैवल एंड Tourism का है। तो मैं वहाँ से पर्यटकों को यहाँ पर लाता हूँ और यहाँ से भी लोगों को लिथुआनिया घुमाने ले जाता हूँ, जिसके पीछे कारण है कि मुझे अपने देश से बहुत ज़्यादा प्यार है। तो मैंने इसलिए ही स्टार्ट किया था बिज़नेस कि मुझे सबको इंडिया दिखाना था और ख़ासकर इंडिया है तो राजस्थान के बिना इंडिया का कोई ट्रिप हो नहीं सकता है। और वहाँ के जो लोग हैं वो भी काफ़ी इंट्रीग्ड हैं हमारे कल्चर से और इन लोगों को अभी तक जो सेवेंटीज़ की यादें आती हैं, क्योंकि सेवेंटीज़ में जब ये लोग रशिया के अंडर में थे तो उस टाइम पर इनको बॉलीवुड मूवीज़ बहुत दिखाई जाती थी थिएटर्स के अंदर, और सबसे फेमस नाम जो है वो राज कपूर हैं। कोइंसिडेंटली मेरा भी सरनेम कपूर ही है <laughs> लेकिन मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं है उस फैमिली से। Uh, तो मेरा मेन काम है लोगों को कनेक्ट करना। I work like a bridge between these two countries. जब से मैं वहाँ गया, मैं uh, यहाँ के भी लोगों को काफ़ी एडवर्टाइज़ करता हूँ लिथुआनिया, क्योंकि वहाँ की खूबसूरती, uh, वहाँ का कल्चर, वहाँ का वो उनकी भाषा जो है वो भी संस्कृत से ही आई है, हमारी भी संस्कृत से, और काफ़ी ऐसे वर्ड्स हैं जो uh, बहुत ही सिमिलर है और जिनका मतलब भी ऑलमोस्ट सेम है दोनों ही भाषाओं में। तो आ, मैं तो यही आशा करता हूँ कि ये चीज़ें और बढ़ती रहें और आ, शुक्रिया अदा करना चाहूँगा शर्मा जी का एक्सपोर्ट डिवीज़न से, जिन्होंने ये सब कुछ ऑर्गेनाइज़ कराया, और फोर्टी का आ, जिन दोनों एसोसिएशंस ने आज ये मीटिंग ऑर्गेनाइज़ करवाई और हमें।
कौन कौन से सेक्टर हैं जिन पर आज बात हुई है? लाइक Tourism के तो आप खुद एक चेहरे हैं, इसके अलावा भी सर्विस इंडस्ट्री के लिहाज से, मैन्युफैक्चरिंग के लिहाज से बात करें तो किन में पोटाश आपको दिखाई दे रहा है?
Uh, मुझे मेन चीज़ जो है, uh, एक तो लेबर की बहुत ज़्यादा डिमांड है बाहर के कंट्रीज़ में, क्योंकि uh, वहाँ पर लेबर काफ़ी महंगी है और इंडिया से काफ़ी लोग तैयार हैं वहाँ जाकर काम करने के लिए। इससे पहले भी कई लोगों ने मुझे टचअप किया इस चीज़ के लिए। इसके अलावा आईटी सेक्टर के अंदर हमारे काफ़ी सारे हैं, कंस्ट्रक्शन के अंदर हैं, टेलीविज़न से हैं, ट्रांसपोर्ट से हैं, बहुत सारे सेक्टर्स से हैं। फर्नीचर मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा डिमांड है इनकी और ये लोग मेन हैंडीक्राफ्ट तो इनको चाहिए ही है, लेकिन इनकी जैसे वहाँ पर बहुत बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं तो इन लोगों को जैसे प्लाईवुड होता है, ये रॉ मटेरियल्स जो है वो इंडिया से, जबकि इनके पास लकड़ी बहुत है लेकिन इनका इतना महंगा लेबर है कि इनको फिर भी इंडिया से मंगाने से में सस्ता पड़ेगा।
लाइक हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री से भी एक बार पार्ट जान लेते हैं, चूँकि फोर्टी का जिक्र आया और फोर्टी वीमेन विंग की प्रेसिडेंट रानू श्रीवास्तव भी हमारे बीच में है। रानू जी, इंडस्ट्री का ये मिलन हुआ है और जाहिर तौर पर इन्वेस्ट जब होगा तो प्रॉफिट भी साथ में होगा। किस तरह की की मुस्कान राजस्थान के उद्यमियों में लिथुआनिया के लोगों से मिलकर दिख रही है?
सी, बिजनेस हम करते ही हैं प्रॉफिट के लिए, पैसा कमाने के लिए। एक छोटा सा बात है, you know, खाली पेट तो राम का नाम भी नहीं निकलता मुंह से, you know. सो यही है कि अब ये लोग आए हैं, ये ले, लेके आए हैं लिथुआनिया से, तो फोर्टी को रिप्रेजेंट करती हूँ मैं। एंड तो अगर हम साथ में बिजनेस कर सके, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सके, because मैं चाहूँगी हम एक्सपोर्ट करें, because Rajasthan बहुत रिच स्टेट है हैंडीक्राफ्ट्स में और बाकी चीज़ों में भी, टेक्सटाइल्स में, ज्वैलरी में, हैंडीक्राफ्ट्स में। तो अगर हम एक्सचेंज कर सकें, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, because ये ये लोग भी यही चाहते हैं।
Thank you Ranu ji. Kamal ji हमारे साथ हैं, आपकी मुलाकात हुई है, क्या संभावनाएं आप देख रहे हैं इनके साथ एक कोलैबोरेशन जो मजबूत भी हो और प्रॉफिटेबल भी हो?
हाँ नहीं, ठीक है, बिल्कुल सही कहा आपने। मैं ये चाहता हूँ कि थोड़ा सा एक दूसरे का आदान प्रदान हो, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का और ज़्यादा आगे रोज़गार मिले, अच्छा काम चले। मेरा परफ्यूम मैन्युफैक्चरिंग का काम है, कमल विजयवर्गीय, कमल जी अत्तर वाले के नाम से कंसर्न है।
यानी कि खुशबू बिखेरते हैं आप और जाहिर तौर पर कारोबार फ्रेगनेंस बिजनेस में भी रहनी चाहिए।
खुशबू बिखेरते हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, बिजनेस में है तो उसमें we are natural products, natural जो इतर बनते हैं वो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। डायरेक्ट फ्लावर से जो हम बनाते हैं, जैसे रोज़ है, जैस्मिन है, ये सब हम लोग प्रोसेस करते हैं। और रोज़ एब्सोल्यूट आती है वो करीब अठारह लाख रुपए पर केजी आती है। तो वो सब हमारे मैन्युफैक्चरिंग काम है। तो अच्छा कि वहाँ इनका हम लोग एक्सपोर्ट करें, वहाँ से कुछ लें दें तो व्यापार बढ़े, ऐसा मेरा विचार है।
Thank you Kamal ji. और चूंकि सरकार के प्रतिनिधि के तौर पे मैं कहूँगा शर्मा जी, बेहद अहम है कि इन सब लोगों को मिलाया है आपने, और एक मिलन बेहद ज़रूरी है इंडस्ट्री और ख़ासतौर पर एक्सपोर्ट डिवीज़न के नाते। और चूँकि हर ज़िले में एक निर्यात संभावनाएं देख रहे हैं हम, और निर्यातक बनो मिशन भी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। जब एक्सपोर्ट डिवीज़न में इतने काम हो रहे हैं तो इन लोगों से मुलाकात के बाद के रिजल्ट्स आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए सर, सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल और एक्सपोर्ट डिवीज़न का मेन काम ही ये है कि राजस्थान और इंडिया के साथ जो दूसरे देश हैं उनका ट्रेड और इन्वेस्टमेंट को किस तरह से बढ़ाया जाए। तो this was the best opportunity from the side of Kapoor साहब कि उन्होंने हमको कॉल किया और हमने इस अपॉर्चुनिटी को फोर्टी के साथ मिल कर के और इनके आपस में कनेक्ट कराया। इनकी बहुत अच्छी संभावनाएं हैं, कुछ सेक्टर्स हैं जिनमें ये यहाँ से कोऑपरेशन चाह रहे हैं और इन सेक्टर्स में रॉ मटेरियल भी चाह रहे हैं, तो यहाँ से ट्रेड का भी होगा। अभी हम राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो जोधपुर में कर रहे हैं बीस से बाईस मार्च में, तो उसमें भी जो इनका जो सन सुलाई चैम्बर था उसी के तरह एक Ural chamber of commerce and industry से हमारा टाई अप भी हो गया है और वहाँ से भी इंपोर्टर, एक्सपोर्टर एंड इन्वेस्टर तीनों तरह के लोग आ रहे हैं। इनमें भी बहुत सारी संभावनाएं हैं, हमने इनको कनेक्ट करा दिया है, आपस में एक दूसरे से बिजनेस कार्ड एक्सचेंज हो गए हैं। अब आगे फर्दर हम चैम्बर लेवल पे इनको कोऑर्डिनेट करेंगे और जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो अपने इंडिविजुअल लेवल पे कोऑर्डिनेट करेंगे।
बिल्कुल, उम्मीद है राजस्थान भी ऐसे आगे बढ़ेगा। आप किस तरीके से देखते हैं इस मुलाकात?
देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण मुलाकात रही है आज की और काफ़ी अलग तरह से हम लोगों ने अपने आप को रिप्रेजेंट किया है। यूरोप एक बहुत बड़ा कंज्यूमर राज्य है और स्टेट है बेसिकली, और राजस्थान एक बहुत बड़ा प्रोड्यूसर भी है। तो हम लोग बहुत अच्छे लेवल पे यहाँ से एक्सपोर्ट की सोच रहे हैं। आईटी में एक्सपोर्ट का बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटीज़ है, फर्नीचर है, और मुझे ये लग रहा है कि जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो दो मिले हैं उनका आपस में एक एम ओ यू भी अभी हमने बात की है। वो एम ओ यू जब होगा तो बहुत बड़ी संभावनाएं दोनों दिशाओं के लिए खुलेंगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने ये आयोजन किया है यहाँ पे।
बिल्कुल, तो ये तमाम जो चेहरे आपने देखे हैं, लेकिन एक पक्ष और भी है जो लिथुआनिया से आया है। Welcome in India madam. और Rajasthan is very rich culture, heritage and of course the business opportunities. Uh, what do you think, uh, which sector you prefer uh, to invest in Rajasthan and uh, just collaborate with uh, the businessmen?
Uh, thank you. Today we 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 got information about uh, Rajasthan sectors, about uh, um, possibilities to cooperate. And because it, it is uh, first our meeting, it's uh, really hard to uh, identify one sector which is interesting. Uh, today we uh, changed our willingness, we changed our contacts, and uh, we will see in the future. It's hard to say which, which one is the best and which one is the most interesting. You have a lot of interesting uh, business uh, spheres, and um, it depends also from our companies, from our companies' willingness to cooperate. But I believe that today we uh, had first step.
Thank you so much. Lalita ji भी हमारे साथ हैं। मैडम, इन्वेस्टमेंट की बात हुई और जाहिर तौर पर uh, बड़ी संख्या में आपने नोट डाउन भी किया है, किस तरीके की संभावना है?
नहीं, आज तो बहुत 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 अच्छी, पहले तो thank you Ankit ji, बहुत अच्छा रहा आज का ये। लिथुआनिया के जितने भी डेलीगेट्स आए हुए हैं, बहुत इनको भी चाहिए कि ये इंडिया से वहाँ से एक्सपोर्ट भी करना चाहते हैं और इम्पोर्ट भी करना चाहते हैं। यहाँ पे हमें हर तरीके के लोग मिले जितने भी हैं। इनके कुछ ऐसे हैं जिनके यहाँ पे इनके जैसे यू पी वी सी विंडोज़ वाले हैं, यहाँ पे बिल्डर्स के लिए बहुत अच्छा है, वहाँ इनकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है तो वहाँ से एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। कुछ यहाँ पे फसाड के स्टोन्स वाले बिजनेस वाले आए हैं, यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट जो कि राजस्थान तो हब है अपने वुडन हैंडीक्राफ्ट्स और इसके लिए, तो वहाँ यहाँ पे कुछ ऐसे भी आए जिनको जो यहाँ से इम्पोर्ट करना चाहते हैं, तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे इनके लिए, राजस्थान के लिए, राजस्थान सरकार के लिए और हम लोगों के लिए भी, बिजनेस में जो भी इन सब सेक्टर से डील करते हैं। यहाँ पे मीडिया वाले लोग भी आए हैं जो कि बहुत अच्छा रहा। जैसे आप हमारे लोकल चैनल के हमारे यहाँ के स्टार हैं, ऐसे ही वहाँ के स्टार जो हैं लोकल चैनल वो भी आए हुए हैं। तो देखिए किस तरीके से अपने अगर हम देखते हैं, हमें सिर्फ लगता है कि वहाँ की दुनिया अलग होगी, हम अलग नहीं, सब जगह एक जैसा। उनको भी मीडिया वाले हैं, उनको भी बिजनेस चाहिए। और यहाँ पे हम being a forty women wing से आज हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिली। अगर मैं आपको दिखाऊंगी अंकित जी तो एक बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट मैंने बनाई है, आप देखेंगे, और ये सारे मेरे काम के, अगर इनमें से सात आठ लोग मेरे काम के जिनसे मैंने अभी बात भी की है, एंड इन फ्यूचर उम्मीद करती हूँ कि उन्हें हमसे और हमें उनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, और हम बिजनेस वालों को होगा तो ऑब्वियसली सरकार को भी होगा। Thank you so much.
तो तमाम सेक्टर्स के लोगों से हमने बातचीत की है और ये एक विश्वास है, एक कनेक्ट है और एक प्रयास है कि कैसे राजस्थान को उद्यमिता स्टेट बनाया जाए। वीडियो जर्नलिस्ट सुरेश के साथ अंकित तिवारी, चौक मीडिया, जयपुर।